कोनार्क अपना शहर अपनी बात सार कार चालक नशे में धुत्त था जिसकी वजह से कार काफी तेज गती से चलाई जा रही थी और कार बेकाबू होने की वजह से एक्टेवा को मारी गई जोड़दार टक्कर आईए देखते हैं इस घटना का CCTV फुटेज वलेते हैं पूरी रिपोर्ट आप देख सकते हैं इस स्विफ्ट कार का नंबर MH05CA5117 आप इस कार और एक्टेवा की दूरदशा को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये टक्कर कितनी जोड़दार होगी वज़ दुरगटना का क्या असर होगा सूत्रों के अनुसार का अचालग का नाम गोपाल रेडी बताया जा रहा है कुमृत्तक यूअप का नाम रिशी बताया जा रहा है आप देख सकते हैं यह वो जो है फोर फिलर जो की रात के समय में जो की हाथसा जिसमें हुआ जिसमें एक की जो जान गई है और चार तीन जो लोग जो है वो गंबी रूप से घायल हुए बेराल एक चीज़ हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि आप देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर जो शराब भी मिल रही है और साथ जो खाने का जो है वो भी नजर आ रहा है यानि कि रात के समय में जो यूवक है शायर के वो इस प्रकार से ड्रिंग करते हैं और जो करते हैं जिसके विएसे ऐसे हाथ से लगातार होते यहां पर जो यह लापरवाही भी देखने को मिले कि रात के 1 बचे तक जो है 2 त10 बचक जो कれて पार चलते रहते हैं जिसके वज़े से जो है लोग शराब पीते हैं रात के समय में और इसी तरीके से जो है ला परवाओकर तेज गती में इस Looks में passe लगातार में होते है रहे हैं आप इस गाड़ी का देख के आप अंदासा लगा सकते हैं कि कितनी तेज रफतार से गाड़ी को चलाया जा रहा था और कितने जोर से इसने ब्रेकर को टकर मारी है तो जिस प्रकार से दारू पीकर शहर में अगर देखेंगे तो ड्रिंक और राइब के केस बढ़ रहे हैं और गटना हुई थी इसका स्पीड हाई लेवल दा 120 स्पीड था गाड़ी उड़ रही थी उपर दो चार आदमी को उड़ा गया सामने ठोक दिया उदर ने ठोकता रहे ते रंडे वाला उड़ जाता था अंडे का गाड़ी लगता है बागी तो कुछ जानकरी नहीं है तूब तो फोर वीलर ने जो है पूरी गती से पोल पीएला था और गटरी था नहीं है उसके लिए उसके लिए उलोगोंने पिया